हाय दोस्तों, T For channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में आप सीखेंगे कि आप अपने Mobile फ़ोन की Ram को कैसे आप Check कर सकते हैं। Ram और Storage इस दोनों में, इस video में आपको दोनों सिखाऊंगा कि कैसे आप Check कर सकते हैं कि कितना जीबी Storage वाला आपके पास जो फ़ोन है या फिर कितना जीबी Ram वाला आपके पास फ़ोन है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, आपके Mobile फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करता है करना पड़ेगा। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो ये रहा मेरा Mobile फ़ोन का सेटिंग्स, इसको हम ओपन करेंगे। जैसे आप अपने Android mobile के सेटिंग्स ओपन करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देता है। मेरे पास एम आई का Mobile है, इसलिए इस तरीके से इंटरफेस आपको शो हो रहे होंगे। अगर आपके पास कोई और डिवाइस होंगे तो यहाँ पे इस तरीके से शो होंगे, अलग कुछ शो हो जाएंगे। अब यहाँ पे जैसे कि देख रहे हैं, अगर आपको एम आई का Mobile रहेगा तो यहाँ पे फर्स्ट में क्लिक करना है। अगर आपके पास कोई दूसरा कंपनी का Mobile है तो आपको क्या करना है, ऊपर में एक सर्च सेटिंग्स लिखा हुआ है, इसमें आपको क्लिक करना है और यहाँ पर लिखना है कि अबाउट फ़ोन, इस तरीके से लिखिएगा और यहाँ पे अबाउट फ़ोन का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा और इसमें क्लिक करके आप जा सकते हैं अगर आपके पास दूसरा Mobile है तो कोई कंपनी का। नहीं तो अगर आपके पास एम आई का Mobile है तो यहाँ पे टॉप में ही, स्टार्टिंग में ही आपको अबाउट फ़ोन का ऑप्शन मिलता है, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे यहाँ पे पहले तो M I U I version आपको दिखा रहा है कि कितना वाला है और यहाँ पे डिवाइस नेम, अ, कौन सा मॉडल मैं यूज़ कर रहा हूँ वो सारा डिटेल। अब यहाँ पे Storage टाइप है कि यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला Storage. अब आप चाहते हैं कि हम Ram Check करना, तो यहाँ पे आपको मेन पेज पे Ram नहीं शो होता है अबाउट में जाने के बाद, बल्कि यहाँ पे एक नीचे ऑप्शन मिलता होगा, ये देखिए ऑल स्पेसिफिकेशन, ये ऑल स्पेसिफिकेशन, ओके, यहाँ पे ऑल स्पेसेस में आपको क्लिक करना है। Android सिक्योरिटी अपडेट के जस्ट नीचे ऑल स्पेसेस लिखा हुआ है, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो Ram है वो सिक्स जी बी वाला मेरे पास Ram है, इसलिए यहाँ पे देख रहे हैं six point double zero G B लिखा हुआ है। ओके, तो यहाँ पे six point zero zero G B यानी कि सिक्स जी बी वाला Ram है और सी पी यू है यहाँ पे सारा ऑक्टा कोर का मैक्स टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ और यहाँ पे Android वर्जन सारा आपको डिटेल यहाँ पे दिख जाएगा। आप बिल्कुल डिटेल में यहाँ पे सारा चीज़, इंटरनल Storage भी आप नीचे जा कर के यहाँ पे Check कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको सीख चुके होंगे कि कैसे आप अपने Mobile ka Ram check कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएगा। तो मिलते हैं इस तरह के नेक्स्ट video में, तब तक के लिए।